Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाएंगे। ये देखिए, ये हमने कुछ अलग तरह की ड्रेस बनाई है और आप बैक से भी देखें, बहुत ही खूबसूरत सी है। इसे बनाना बहुत ईजी है गाइस, हमने बहुत ही सिंपल वे में सूती कपड़े के साथ इसे बनाया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी ड्रेस। ये देखिए, सबसे पहले तो हमने यहाँ पे ये अस्तर में फैब्रिक लिया है और यहाँ पे जो इसकी ये चौड़ाई है वो हमने रखी है सात इंच और इसकी टोटल लंबाई हमने रखी है नब्बे इंच। तो ये हम सात नंबर के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं। सभी साइज़ के लिए मेज़रमेंट देख लेते हैं। सबसे पहले हम ये चौड़ाई देखेंगे तो ज़ीरो साइज़ के लिए आपको रखनी है साढ़े तीन इंच, एक नंबर के लिए चार इंच, दो नंबर के लिए साढ़े चार इंच, तीन नंबर के लिए पाँच इंच, चार नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच, पाँच नंबर के लिए छः इंच, छः नंबर के लिए साढ़े छः इंच, सात नंबर के लिए सात इंच, आठ नंबर के लिए साढ़े सात इंच, नौ नंबर के लिए आठ इंच और दस नंबर के लिए साढ़े आठ इंच। हमने आपको ये चौड़ाई बताई है। अब हम इसकी लंबाई देखते हैं सभी साइजेस में। तो ज़ीरो साइज़ के लिए रखनी है पचपन इंच, एक नंबर के लिए साठ इंच, दो नंबर के लिए पैंसठ इंच, तीन नंबर के लिए सत्तर इंच, चार नंबर के लिए पचहत्तर इंच, पाँच नंबर के लिए अस्सी इंच, छः नंबर के लिए पचासी इंच, सात नंबर के लिए नब्बे इंच, आठ नंबर के लिए पंचानवे इंच, नौ नंबर के लिए सौ इंच और दस नंबर के लिए एक सौ पाँच इंच। तो इसके बाद हमने क्या करना है, मैंने मेज़रमेंट तो आपको बता दी। हम इसे ऐसे डबल करेंगे और डबल करने के बाद हमारी ये जो फोल्डेड साइड आ रही है, ये देखिए ये खुली हुई साइड है और ये ऊपर से फोल्डेड साइड जो आ रही है, इधर से हमने प्लेट बनानी है ऐसे करके। तो चलिए बना लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने प्लेट्स बना ली है। प्लेट डालने के बाद ये कमर जो है हमने साढ़े पाँच इंच में कर ली है सात नंबर के कान्हा जी के लिए। आप सभी साइज़ के लिए मेज़रमेंट देख लें। ज़ीरो साइज़ के लिए कर लेनी है दो इंच में, एक नंबर के लिए ढाई इंच में, दो नंबर के लिए तीन इंच में, तीन नंबर के लिए साढ़े तीन इंच में, चार नंबर के लिए चार इंच में, पाँच नंबर के लिए साढ़े चार इंच में, छः नंबर के लिए पाँच इंच में, सात नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच में, आठ नंबर के लिए छः इंच में, नौ नंबर के लिए साढ़े छः इंच में और दस नंबर के लिए सात इंच में। अब हमें क्या करना है, ये देखिए इसे हम यहाँ से ऐसे करेंगे, ये कुछ इस तरह से डबल कर लेते हैं। आपको ध्यान देना है कि ये थोड़ा सा आपका जैसे हाफ सर्कल होता है उस तरह से आ जाए और यहाँ पे एक पिन कर लेते हैं।
ये हमने पिन कर ली, ये हमारा थोड़ा हाफ सर्कल के जैसा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए कट करना है हमें इसे, तो मैं बताती हूँ कैसे कट करना है। यहाँ से हम प्लेट को सेट करके पकड़ लेंगे जिसे हमारी प्लेट हिले ना। और ये देखिए लगभग हाफ सर्कल में है, थोड़ा सा छोटा है। इसे हम यहाँ से ऐसे कट करेंगे। ये देखिए ये कुछ इस तरह से आएगा। पूरा जब हम सर्कल करेंगे तो हमारा आगे का सर्कल छोटा आएगा और पीछे का बड़ा आएगा। चलिए हम देखते हैं आगे क्या करना है। अब देखिए हमने क्या करना है, ये सभी प्लेट को हम ऐसे हल्का सा सेट करते हुए और ये पूरा यहाँ से और यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे ये एक छोटा सा वी आना चाहिए, तो इस चीज़ का ध्यान देते हुए हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। आप चाहें तो देखिए यहाँ पे ऐसे पिन भी कर सकते हैं, यहाँ पे एक पिन कर लें जिसे ये हिलेगा नहीं, यहीं पे सेट रहेगा और उसके बाद आप इजीली सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए अब यहाँ से पूरा राउंड पे एक सिलाई लगा लेते हैं। चलिए लगा लेंगे, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है आपको। ये देखिए हमने यहाँ पे ये सिलाई लगा दी है पूरा यहाँ से और यहाँ तक, यहाँ पे पिन लगी हुई थी। अब हमने ये स्ट्रिप ली है, थोड़ा सा डार्क पिंक कलर में, अस्तर का ही फैब्रिक है। इसकी चौड़ाई हमने रखी है यहाँ पे ढाई इंच। हम क्या करेंगे, इसे ऐसे फोल्ड करेंगे, डबल करना है और डबल करने के बाद हम यहाँ पे ऐसे प्लेट बनाएंगे इससे। ये देखिए ऐसे करके हमने छोटी छोटी प्लेट डालनी है और पूरा यहाँ से लेके और यहाँ तक। चलिए डाल लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे फ्रिल अटैच कर लिया है। अगर आप इधर देखेंगे तो इधर हमने यहाँ से की है अटैच, जहाँ से हमने कटिंग की थी, और अगर आप इस साइड देखेंगे तो पूरा हमने ऊपर से और यहाँ तक अटैच की है। जब हम पहनाएंगे गोपाल जी को तो देखिए कुछ इस तरह का लुक आएगा फ्रंट से, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। अब हमने यहाँ पे ली है एक येलो कलर में लेस, ये भी हमारी कॉटन की ही लेस है। इसे हम यहाँ से लगाना शुरू करेंगे और इस लेस में हमें बीच बीच में हल्की हल्की सी छोटी छोटी सी प्लेट डाल देनी है, जिससे हल्का सा फ्रिल समझ में आए, और पूरा इसे हम यहाँ से लेके और यहाँ तक लगाएंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये लेस अटैच कर लिया है, हल्के हल्के से फ्रिल डाल देने से एकदम अच्छे से सेट हो गई है। अब हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे देखिए ये रिबन लिया है येलो कलर में, इसे खोल लेते हैं।
ये हमने खोल लिया इसे। अब देखिए ये कमर जो है हमारी, यहाँ से हमने डबल फैब्रिक लगाया था फोल्डेड वाला, तो लॉक करने की कोई ज़रूरत है नहीं उतनी, बट फिर भी हम यहाँ पे देखिए ऐसे करके लॉक करेंगे इसे। ये हमारा ऐसे यहाँ से हम लॉक करना शुरू करेंगे और पूरा यहाँ से यहाँ तक करेंगे। तो इसे ऐसे करके लगाना होता है। ये देखिए डबल करके। मेन हमारा लॉक करने का रीज़न यहाँ पे है। ये देखिए ये लेस खुल जाएगी और यहाँ पे ये फोल्डेड नहीं है। तो चलिए हम लॉक कर लेते हैं, डोरी भी आ जाएगी इसी से, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ से हमने इसे लॉक कर दिया है। अब आपको देखिए इसे कैसे पहनाना है। ये हिस्सा हमारा फ्रंट पे रहेगा, ये इधर से ले जाके एक साइड पीछे आपको बांधना है और ये इधर से ले जाके ऐसे पीछे ही आपको बांधना है, आगे नहीं बांधना है। ये पीछे हमें कमर पे बांध देना है और ये आगे हमारे पेट पे आएगा। ये देखिए कुछ इस तरह का डिज़ाइन हमारा आएगा, बहुत ही खूबसूरत सा। और अब हमने यहाँ चोली के लिए फैब्रिक ले लिया है। यहाँ पे इसकी लंबाई हमने अपने कमर कितनी रखनी है और चौड़ाई आपको जितनी चाहिए हो कान्हा जी के हिसाब से रख लें आप। हम क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और एक सिलाई इधर से एक सिलाई इधर से लगाएंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने सिलाई लगा ली, अब इनसे हम पलट देंगे। यहाँ पे हमने इसे पलट दिया। अब देखिए हमने यहाँ पे ये प्लेट डाल के रखी है पहले से ही, जैसे हमने यहाँ पे प्लेट बनाई थी सेम वैसे ही बनाई है। और अब हम क्या करेंगे, इस पे यहाँ से सिलाई लगा के आधे पे से और कट कर देंगे एक्स्ट्रा। हमने चौड़ी प्लेट इसलिए डाली है क्योंकि बहुत पतली प्लेट डालने में दिक्कत होती है, तो आप भी चौड़ी डाल के कट कर लें और फिर इसे हम यहाँ पे ऐसे सीधा लगा लेंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ पे रख के ऐसे सिल लें, फिर यहाँ से जो एक्स्ट्रा है उसे कट करके हटा दें। चलिए हम सिल लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये प्लेट लगा ली है, एकदम ही हमने देखिए पतली सी आई है हमारी प्लेट। अब हमने अपनी ये वाली लेस ले ली है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसे रख के एक सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से हमें एक्स्ट्रा रखना है, जितना लंबा इधर होगा उतना ही लंबा छोड़ देना है। और सेम इसी तरीके से हम इधर भी लगाएंगे क्योंकि हमारे बैक पे भी आएगा। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे लेस लगाने के बाद यहाँ बीच में येलो कलर में बटन लगा लिए हैं चार पाँच। अब हम क्या करेंगे, ये नीचे हमने इसलिए नहीं लगाया है क्योंकि इसे हमें अपने स्कर्ट साथ यहाँ पे अटैच करना है। ये देखिए ये वाला हिस्सा यहाँ पे हमने अटैच कर देना है ऐसे करके। चलिए हम इसे यहाँ से सिल लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। अब इसे कैसे पहनाना है, ये देखिए ऐसे ये एक कंधे से पीछे आएगा और ये दूसरे कंधे से पीछे आएगा। और उसके बाद हमने क्या करना है, ये हमारे देखिए ये एक साइड की डोरी जो है वो हमारा इधर से ऐसे आ जाएगी इधर, और ये दूसरे साइड की डोरी है इधर से ऐसे आएगी इधर, और हम पीछे बांध देंगे। बस इतना सा इजी सा है। तो चलिए मैं गोपाल जी को पहना लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि कैसे लग रहे हैं गोपाल जी इस ड्रेस में।
ये देखिए हमने यहाँ पे गोपाल जी को पोशाक पहना दी है। ये कुछ इस तरह की लग रही है और बैक से भी बहुत ही खूबसूरत लग रही है, आप देखें। तो इसे बनाना बहुत ही ईजी था गाइस, हमने बहुत ही सिंपल वे में बनाया है। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।